हेलो गाईट कैसे हैं आपसब लोग आज की वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूं लेव 52 शिरफ के बारे के बारे में हिंवालेये यह सिरफ है क्या कैसính के बेनिफिट्स है क्या की इसमें इंग्रिडेइन्ट है ports आज हम पूरी डीटेल में इस वीडियो में जानेंगें तो दोस्तों मैं आपको दिखाएता हूं कैसा होता है ली 52 का सिरफ है यह 200 ml की CC मेरे हाथ में हैं आज मैं पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा क्या इसके आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं कैसे अपने पाचन क्रिया को मजबूत करें और जो लोग अल्कोहल जादा लेत है ताके आने वाले हमारी हर वीडियो की नोटिफिक्शन आप तक मुष्टने तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इसके अलावा डेमेज डेमेज लीवर को मजबूती भी प्रतान करता है यह पूरी तरह से अर्वेदिक दवापर अधारित है इस शिरफ में पर्यों की समागरी बहुती दुरलब जड़ी पूटियों द्वारा तियार की जाती है जो कि वेग्यानिक रूप से इसका उप्योग लीवर से संबंदित बिमारियों में किया जाता है किन-किन दबाव को मिलाकर इस शिरफ को बना जाता है दोस्तों मैं आपको बतायता हूं हिमसरा का आपकाची अरजुना जहुआ जैसे दबाईया मिलाकर इस शिरफ को तियार किया जाता है दोस्तों बूख बढ़ाने में भी इस शिरफ का बहुत ही मैत्पुल योगदान है लीवर सेवन पेट की समानताओ को काबू रखकर बूख बढ़ाने में मदद करता है इसके अलाब डॉक्टर भी कम वजन वाले लोगों को इस शिरफ की सलाह देते हैं हाला कि जो लोग बॉडी बिल्लिंग करते हैं उन्हें भी ली 52 शिरफ की सलाह दी जाती है क्योंकि ली 52 भोजन की खपत को बढ़ाने का भी काम करता है पाचन क्रिया को ठीक करता है शराब के इस बात को ह अगर सही समय पर छोड़कर ना किया जाए तो दिक्कते और भी गंबीर हो सकती है दोस्तों आखरी सुझाव यह है कि ली 52 शिरफ का सेवन आप डॉक्टर की सलाह के बिगर ना करें और अपनी डॉक्टर के रिख देख में इस रपका यूज करें दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें कमेंट शेक्शन में जरूर बताएं और अब सब्सक्राइब करना ना बोले दोस्तों थैंक्यू सो मच